Deoria की एक ऐसी घटना जिसे सुनने के बाद लोगों का दिल दहल गया। एक परिवार से पांच व्यक्ति और दूसरे परिवार से एक व्यक्ति की हत्या हुई है और उसी के बारे में हम यहाँ पर बात करने आए हैं और उस स्पॉट को भी हम आपको दिखाने वाले हैं। और सबसे पहले प्रेम यादव जो कि इनके घर पर पहुँचते हैं, सत्य प्रकाश दुबे जो कि इसी के अंदर जाने पर उनका घर दिखाई देगा, आगे हम दिखाएंगे भी। और इन्हीं के घर पर पहुंचते हैं, जैसा कि इनके बताया गया कि कॉल करके प्रेम यादव को बुलाया जाता है फ़ोन के माध्यम से, तो ये बाइक से यहाँ पर पहुंचते हैं। और कुछ दिन पूर्व बाइक भी इनकी खड़ी थी यहाँ पर, लेकिन अब प्रशासन के द्वारा बाइक भी जब्त कर ली गई है, वो अब चली गई है थाने। और फिलहाल आपको हम बता दें कि इसी सामने दिखा दीजिए, इसी ज़मीन का जो मामला था, समझिए यही ज़मीन जो सत्य प्रकाश दुबे के छोटे भाई, जिनको साधु साधु के नाम से लोग जानते थे, उन्हीं के नाम ये ज़मीन थी। और बहुत लोग कह रहे हैं कि मंद बुद्धि के थे। अब तो आगे जब मुला जब वो बाहर निकलेंगे तभी ये जानकारी मिल पाएगी कि फ़िलहाल वो मंद बुद्धि के थे या फिर नहीं, होशो हवास में उन्होंने इसको बैनामा किया था या फिर नहीं। चूँकि 2014 की घटना है, तब से इन दोनों लोगों के परिवार में विवाद चल रहा था। और फिलहाल आपको बता दें कि यहाँ पर 24 आवर पुलिस के जो बल हैं वो यहाँ पर लगे हुए हैं और साथ ही साथ प्रेम यादव के भी घर पर वहाँ पर भी जो पुलिस प्रशासन की जो व्यवस्था है वहाँ पर भी लगी हुई है। और इसी को आपको खबर हम दिखाने के लिए यहाँ पर पहुँचे थे और इसकी जो ग्राउंड रिपोर्टिंग है वहाँ पर हम लोग जानने आए थे और ग्राउंड से जो हकीकत जान पाते हैं वही चीज़ें आपको देखने को मिलती है। चूँकि ऐसे हवा हवाई में लोग तमाम बातें बताते हैं, लेकिन जो यहाँ जो ज़मीनी स्तर से जब आप यहाँ पर पहुँचेंगे तभी उसकी बात जो निकल करके आएगी, जो ओरिजिनलिटी रहेगी वहीं से निकल करके आएगी। फिलहाल सत्यप्रकाश दुबे का आप घर दे घर देख सकते हैं कि लगभग जो दस बीघे का काश्तकार हो और इस प्रकार के घर में रहता हो, और ये भी बड़ा एक सोचने का विषय है। और चलिए बाकी तमाम चीज़ें तो जांच की विषय हैं, वो सब धीरे धीरे उसके सब पन्ने पलटते रहेंगे तो हम आपको लगातार उसके अपडेट प्रोवाइड कराते रहेंगे। फिलहाल आइए चलिए चलते हैं उनके घर के पास और वहाँ से आपको थोड़ा सा व्यू हम दिखाने का प्रयास करते हैं कि कैसे प्रेम यादव की बाइक यहाँ पर आई थी, उसके बाद खड़ी होती है, उसके बाद आ, कौन लोग वो थे जो हमला करते हैं प्रेम यादव के ऊपर, फिर उनकी हत्या कर देते हैं, फिर उसके प्रतिरोध के रूप में उनके प्रेम यादव के घर वाले और जो उनके साथी हैं वो फिर वापस आते हैं इनके घर पर। और जैसा कि इतने लोगों के ऊपर एफआईआर किया गया है, इतने छोटे से घर में बताइए सत्तर लोग घुस पाएंगे, आप ही समझ सकते हैं कितने लोगों के ऊपर एफआईआर किया गया है। यह कि मतलब आप ही उस उकसाने में भी, मतलब अगर आप उकसाते हैं तो भी आप जो है कि एक जो मुजरिम का काम है वो भी आप करते हैं। फिलहाल फिर से हम आपको दिखाना चाहेंगे, यह जो ज़मीन है लगभग कोई बता रहा है कि आठ बीघे, कोई दस बीघे, यही वो ज़मीन है जिसका मामला बताया जा रहा है। इसमें हम लोग Deoria के फतेहपुर गांव में हैं और सत्य प्रकाश दुबे और प्रेम यादव का जो प्रकरण चल रहा था और उसके फ़िलहाल हम लोग जो है कि देखिए यहाँ पर सत्य प्रकाश दुबे के घर पर हम लोग पहुँचे हैं। और फिलहाल आपको बता दें कि प्रेम यादव की जो बाइक थी वो सुबह सुबह जब पहुँचते हैं यहाँ पर, जब उनको कॉल जाता है उसके बाद जो उनकी बाइक लेकर के आते हैं वो यहीं पर खड़ी करते हैं। उसके बाद जो भी घटनाएं घटित होती हैं वो सब कैसे घटित होती हैं तो बड़ा आगे जांच का विषय है, जांच आगे की प्रक्रिया में चल रही है। और फिलहाल जो उसके बाद क्रिया की प्रतिक्रिया होती है उसके बाद सत्यनारायण दुबे के, सत्यप्रकाश दुबे के पूरे परिवार का खात्मा जो है कि वो कुछ लोगों के द्वारा कर दिया जाता है। वो सब जांच में पकड़े गए हैं। अभी फ़िलहाल एक लोगों का भी नाम आया है और उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है कि हाँ हमने जो है गोली चलाया था। वो प्रेम यादव का ड्राइवर बताया जा रहा है। और फिलहाल देखिए ये सब बैरिकेटिंग किया गया है, do not cross की लाइन लगाई गई है। और इसके आगे चूँकि यहीं पर बाइक खड़ी थी तो इसलिए इसको जो है कि यहाँ पर घेराबंदी किया गया था। और आगे जो भी चीज़ें हैं आप देख सकते हैं। और हम थोड़ा सा इधर का भी नज़ारा दिखाना चाहेंगे कैसे आप इनके घर का देखें माहौल इस प्रकार है। और यहाँ पर पुलिस की व्यवस्था हम आपको दिखाना चाहें तो देखिए चाक चौबंद वो भी बनी हुई है, वो भी देख सकते हैं। और फिलहाल जो ज़मीन का मामला बताया जा रहा है, जिस ममी जिस ज़मीन के मामले में ये पूरा जो घटनाक्रम हुआ था वो ज़मीन आपको बता देंगे सामने है, वहाँ से भी चलकर हम आपको दिखाएंगे। कोई आठ बीघा बता रहा है, कोई दस बीघा बता रहा है, और वो तो आगे वहीं बताएंगे कि कितनी ज़मीन था जो कि बैनामा हुआ था 2014 में। 2014 के बाद अभी तक लगभग नौ साल की नौ साल जो है व्यतीत हो चुके हैं। और उसके बाद ये घटना हो जाती है। बड़ा हिंसक घटनाएं थी जो कि नहीं होनी चाहिए थी, चूँकि उसके बाद पूरा भय का माहौल पूरे गांव में फैला हुआ है और पूरा विद्यालय के समझिए बच्चे नहीं पढ़ जा पा रहे हैं विद्यालय। और भी उसकी वजह से इस भय को कंट्रोल में करने के लिए शासन व्यवस्था के यहाँ पर पीएससी के बल, यूपी पुलिस के बल, तमाम जो बल हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं। और भी जो जांच की प्रक्रिया वो फिलहाल चल रही है, कोर्ट कचहरी भी चल रहा है। बाकी हम आपको लगातार खबरें आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। फिलहाल खबर देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। Thanks for watching this video.